नमस्कार दोस्तों, stock market studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूं, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है एस्ट्रल लिमिटेड। देखिए एस्ट्रल लिमिटेड के बारे में सबसे पहले चर्चा करूँ तो पिछले दिनों में एक बिग क्रैश देखने को मिला था एस्ट्रल के ऊपर। उसके पीछे कुछ वजह नहीं है, सिर्फ एक एक कारण के वजह से शेयर के ऊपर बिग फॉल देखने को मिला, वो है कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट। अगर मैं क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में बात करूँ तो आप देखेंगे तो कंपनी का सेल्स में कोई भी चेंजेस नहीं है। 1500 करोड़ से 1600 करोड़ बना, तो जो मतलब सेल्स का ग्रोथ है वो उतना खास ग्रोथ नहीं है, तो अराउंड अराउंड टेन परसेंट के आसपास ग्रोथ हुआ, तो इसीलिए शायद कंपनी के ऊपर थोड़ा सा प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिले। अभी एक्सपेंस को कंपनी मिटाने के बाद कंपनी का एक्चुअली ऑपरेटिंग प्रॉफिट कम हो गया और यही कंपनी की एक सबसे बड़ा दिक्कत वाला यहाँ पे बात हो, हो चुके थे, क्योंकि कंपनी पिछले साल में 200 करोड़ का प्रॉफिट किए थे और वो इस बार घट के 180 करोड़ हो चुके हैं। मतलब कंपनी के जो प्रॉफिट है वो बहुत हद तक कम हुआ है और इसी तरीके से कम होने के कारण कंपनी के ऊपर एक बिग फॉल देखने को मिला। अभी देखिए कंपनी के ऊपर जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो तो शानदार देखने को मिला है। अभी कंपनी के ऊपर जो बैलेंस शीट है उसके बारे में चर्चा करूँ तो कंपनी का रिजर्व लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले और कंपनी का जो कर्जा है इस बार थोड़ा सा कर्जा ज़्यादा लिया गया। आज तक कंपनी लास्ट थ्री इयर्स में कंपनी 80 करोड़ के 90 करोड़ के आसपास कर्जा लिया है, इस बार डायरेक्टली 119 करोड़ के आसपास कर्जा लिया गया है। तो कर्जा ज़्यादा हुआ और कंपनी का प्रॉफिट कम होने के कारण थोड़ा सा प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिले और जिसके चलते शेयर में एक वीक फॉल देखने को मिला। अभी देखिए फॉल कहाँ से हुआ, जब रिजल्ट आया उसके नेक्स्ट डे से ही शेयर में एक करेक्शन देखने को मिला है। अभी जो लोग सोच रहे हैं कि कंपनी के ऊपर यहाँ पे बिग फॉल देखने को मिलेगा, तो मुझे लगता है उतना ज़्यादा फॉल देखने को मिलने का चांसेस बहुत कम है, क्योंकि बहुत दिनों तक कंसोलिडेट करने के बाद, तो बहुत दिनों के एक ही रेंज के एक ही जगह पे कंपनी काम करने के बाद फाइनली ब्रेकआउट हुआ और शानदार तरीके से एक जर्नी देखने को मिला। और बेसिकली कंपनीज के ऊपर यहाँ पे एक कप विद हैंडल पैटर्न्स बना, पहले कप बना और यहाँ पे चार बार हैंडल पैटर्न क्रिएट हुआ और उसके बाद ब्रेकआउट हुआ, उसके बाद शानदार तरीके से अप टेन जर्नी यहाँ पे देखने को मिल रहा था। अभी थोड़ा सा फिफ्टी परसेंट जाने के बाद शेयर में एक करेक्शन हो गया। अभी क्वेश्चन ये है कि सर यहाँ से कितना बड़ा गिरावट हो सकता है। देखिए किसी को पता नहीं होता कि कितना गिरेगा कितना भागेगा। हाँ, अगर सपोर्ट रेजिस्टेंस के हिसाब से बात करूँ तो कंपनी के स्ट्रांगली जो सपोर्ट है वो यही लेवल देखने को मिलेगा नाइनटीन हंड्रेड एट्टी के आसपास, और उसके बाद अगर करेक्शन हुआ तो next level seventeen hundred twenty seventeen hundred thirty rupees के आसपास आने का चांसेस रहेगा। तो ये कुछ दो लेवल्स है सपोर्ट का, ये दोनों लेवल को वो रिटेस्ट करके वापस जा सकते हैं। अभी देखा जाएगा क्या होने वाला है, तो इसके लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा, इसके लिए आपको स्टडी करना पड़ेगा। अभी इस कंपनी के ऊपर जो म्यूचुअल फंड के इन्वेस्टमेंट है और लास्ट कुछ फ्यू फ्यू मंथ्स में म्यूचुअल फंड ने किस तरीके से काम किया वो आपको दिखा दूँ। तो देखिए नवंबर और दिसंबर मंथ में म्यूचुअल फंड ने बाई किया था और जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल ये चारों मंथ में म्यूचुअल फंड ने क्या किया, क्वांटिटी को सेल ऑफ किया। मतलब सेलिंग प्रेशर ज़्यादा है और बाइंग प्रेशर थोड़ा सा मतलब बाइंग प्रेशर थोड़ा सा कम होता देखने को मिले। अभी बेसिकली इसी कारण के वजह से शायद शेयर में थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिला है। तो आपकी क्या राय है जरूर कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है आईजीएल। तो इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड, इसके ऊपर बहुत दिनों से आ, कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं हुआ। अगर मैं टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करूँ तो बहुत दिनों तक एक ही रेंज के ऊपर कंपनी काम करते चले देखने को मिला है। और कंपनी के देखिए जो बिग फॉल हुआ था वो एक बैड न्यूज़ के कारण, ऑब्वियसली गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी कंपनी के ऊपर बैड न्यूज़ आया तो कंपनी के ऊपर एक थोड़ा सा प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिल सकता है। तो जब दिल्ली गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट किया था, मतलब नितिन जी ने जब अनाउंसमेंट किया था कि दिल्ली में जितने सारे सीएनजी में गाड़ी चलने वाला गाड़ियाँ हैं उसको बंद करेंगे, उस जगह पे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स मार्केट में ज़्यादा से ज़्यादा चलाएंगे। तो इस न्यूज़ आने के बाद ही सीएनजी में चलने वाला जितने सारे कंपनीज है, मतलब सीएनजी बेचने वाला जितने सारे कंपनीज है, उसके ऊपर एक बहुत बड़ा झटका लगा था। सिर्फ आईजीएल के ऊपर नहीं, एमजीएल के ऊपर, गेल के ऊपर और भी बहुत सारे कंपनीज के ऊपर एक प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिला था। बेसिकली कंपनी उस प्रेशर को झेलते हुए भी कंपनी देखिए धीरे धीरे करके आगे बढ़ रहा है। क्यों? क्योंकि कंपनी का मैनेजमेंट, कंपनी का बिजनेस बहुत स्ट्रांग है। अगर इस कंपनी के बिजनेस के बारे में आपको दिखा दूँ तो आपको क्वार्टरली रिजल्ट देखकर ही पता चलेगा। अगर लास्ट कुछ फोर ईयर का डेटा दिखा दूँ तो देखिए 2021 में 1500 करोड़ का सेल्स था, 2022 में वो बढ़ के हो चुके 2400 करोड़, 2023 में वो बढ़ के हो चुके 3600 करोड़, अभी 2000 मतलब 2024 में थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड करोड़ के आसपास हो चुके हैं। मतलब कंपनी के सेल्स लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं। हाँ, अभी करंट ईयर में थोड़ा सा सेल्स कम हुआ, इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी का बिजनेस ही खराब हो गया, बिजनेस ही खत्म हो गया। कंपनी के एक्सपेंस मिटाने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट आप यहाँ पे देख सकते हैं थ्री थर्टी करोड़ से थ्री सिक्सटी टू करोड़ बना, उसके बाद थ्री थर्टी करोड़ बना, अभी three six three eighty three crore बना। मतलब कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो एक रेंज के हिसाब से बढ़ता हुआ देखने को मिले। अभी धीरे धीरे करके कुछ कंपनी ने अच्छा खासा प्रॉफिट को ग्रोथ किया, अच्छा खासा एक जर्नी यहाँ पे देखने को मिला है। तो जो कंपनी इतना शानदार परफॉर्मेंस कर रहा है उसके साथ साथ कंपनी के ऊपर जो देखा जाए तो, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कंपनी का जो रिजर्व है वो 10 साल पहले 1300 करोड़ के आसपास था, वो आज साढ़े आठ हज़ार करोड़ के आसपास बन चुके हैं। मतलब रिजर्व में कोई भी कमियां नहीं है। और उसके साथ साथ कंपनी का जो बोरिंग्स है साढ़े चार सौ करोड़ था, वो घट के आज 80 करोड़ के आसपास आ चुके हैं। बीच में तो कंपनी का कर्जा एकदम जीरो हो गया था। तो बेसिकली कंपनी इतना शानदार परफॉर्मेंस कर रहा है, इसका मैनेजमेंट भी बहुत स्ट्रांग है, इसलिए कंपनी के खुद के बिजनेस के ऊपर देखिए 2013 में 10 साल पहले से 290 करोड़ पैसा इन्वेस्ट किए थे और आज 1300 करोड़ के आसपास ऑनगोइंग प्रोसेसिंग में इन्वेस्टमेंट कर रहा है। मतलब कंपनी लगातार खुद के बिजनेस के ऊपर पैसा लगाते चले जा रहा है और इसीलिए कंपनी के ऊपर ग्रोथ होना बहुत।
शानदार तरीके से ग्रोथ होना चाहिए था, मगर एक, एक न्यूज़ के कारण शेयर में थोड़ा सा प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिले। अभी उस न्यूज़ जब सॉर्ट आउट हो जाएगा तब इस कंपनी के ऊपर फिर से जर्नी देखने को मिल सकता है। तो जो लोग इस आईजीएल के ऊपर काम कर रहे हैं, जो लोग आईजीएल के ऊपर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करके रखे हैं, शायद वो हायर लेवल में भी निवेश करके रखे हैं, तो उसके लिए बता दूं कंपनी के ऊपर ज़्यादा चिंता करने के बात नहीं है, क्योंकि कंपनी के सपोर्ट जो है, इस कंपनी के जो प्रोमोटर है आप खुद देख सकते हैं। इसके प्रोमोटर दो बैक, दो अलग-अलग गवर्नमेंट कंपनी है, एक है गेल और दूसरा है भारत पेट्रोलियम लिमिटेड। तो दोनों तो गवर्नमेंट कंपनी है, दोनों तो इस कंपनी को डूबने नहीं देंगे। तो इस बात का तो एक पॉजिटिव थिंकिंग आपको हमेशा बनता हुआ देखने को मिलेगा। बाकी आईजीएल के ऊपर आपके क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है आईटीसी लिमिटेड। तो बेसिकली आईटीसी के ऊपर मैं पिछले वीडियो में आपको बताया था कि कंपनी का जो क्वार्टरली रिजल्ट आया तो रिजल्ट मतलब आएगा, उस रिजल्ट में आपको कुछ चेंजेस देखने को मिलेगा। देखिए रिजल्ट का कब आएगा उसका डेट अनाउंसमेंट हो चुके हैं। Upcoming result twenty third of May, तो ट्वेंटी थर्ड ऑफ मे ही पता चलेगा कि कंपनी किस तरीके से काम कर चुके हैं। तो बेसिकली मुझे जो डेटा देखने को मिला उसमें कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, उल्टा मुझे लग रहा है इस बार कंपनी का सेल्स और प्रॉफिट ग्रोथ कम होने का चांसेस है, क्योंकि कंपनी का सेल्स लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिलना चाहिए था, उल्टा इस बार कंपनी का सेम टू सेम और थोड़ा सा कम यहाँ पे सेल्स देखने को मिला। उसके साथ साथ आप देखेंगे तो एक्सपेंस के बारे में बात करो तो 45,000 से 44,000 करोड़ हो चुके हैं और बेसिकली कंपनी के जो नेट प्रॉफिट है 19,400 से 20,800 बना। तो आप कहेंगे सर यहाँ पे तो प्रॉफिट पॉजिटिव है तो अच्छी बात है, मगर पिछले सालों के आप डेटा देखेंगे तो 15,500 करोड़ से 19,000 बना था, उससे पहले भी कि 13,300 से 15,000 बना था। इसका मतलब अराउंड 3 से 4,000 करोड़ का ज़्यादा प्रॉफिट हुआ था। इस बार सिर्फ 1,000 करोड़ का प्रॉफिट हुआ, तो उतना ज़्यादा खास परफॉर्मेंस इस बार देखने को नहीं मिला। तो जिसके चलते मुझे लग रहा है कंपनी के ऊपर थोड़ा सा प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिलेगा, क्योंकि सेल्स डाउन हो चुके हैं और प्रॉफिट मार्जिन भी थोड़ा सा कम हुआ है। तो basically as a investor promoter से लेकर F S D S public के हिसाब से बात करूँ तो एफ एस और डी एस के पास ही होल्डिंग है, पब्लिक के पास तो होल्डिंग नहीं है, क्योंकि पब्लिक इस सॉरी प्रमोटर के पास तो होल्डिंग नहीं है, क्योंकि प्रमोटर इस कंपनी के पूरा का पूरा माल बेचकर भाग चुके हैं। अगर ईयर पर बेसिस में बात करूँ तो भी आपको 2017 से पहले ही प्रमोटर इस कंपनी से गायब हो चुके हैं। अगर आप देखेंगे तो म्यूचुअल फंड ने क्या किया, मार्च मंथ में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी एडिंग किया। अभी मार्च मंथ के मैं एक चार्ट पैटर्न आपके साथ शेयर करूँ, ध्यान से देखना कि जब इस आईटीसी का मार्च मंथ का डेटा था तो मार्च मंथ में देखिए जब इस लोअर साइड में था तब बहुत ज़्यादा वॉल्यूम भी हुआ था। अगर ध्यान से देखेंगे तो इस जगह पे बहुत ज़्यादा वॉल्यूम है। वॉल्यूम क्यों हुआ था? क्योंकि अच्छी कंपनी अगर सस्ते में मिले तो सबसे ज़्यादा क्वांटिटी इंस्टीट्यूशन उठाता है, और हम लोग पब्लिक यही गलती करते हैं, जब शेयर एकदम टॉप लेवल में होता है तब हम लोग बाई करते हैं। हम लोगों को लगा लगता है कि इस जगह से बाई ना करूँ तो और कभी भी मौका नहीं मिलेगा, और बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन इसका फ़ायदा उल्टा लेते हैं। जब शेयर में एक बिग क्रैश देखने को मिलता है, स्ट्रांगली कोई सपोर्ट लेवल देखने को मिलता है, वही लेवल के आसपास वो लोग एंट्री लेते हैं। तो बेसिकली कंपनी के ऊपर अभी फिलहाल के लिए जो आईटीसी के जो चार्ट पैटर्न है उसके बारे में चर्चा करूँ तो मेरा एंट्री बहुत पहले से ही है, कुछ इस तरीके से लेवल में अराउंड 360 रुपीज़ के आसपास। और मेरा जो टारगेट है वो एक लंबा सा टारगेट लेकर चल रहा हूँ करीबन 583 के आसपास। तो कुल मिलाकर 80% के आसपास टारगेट है, क्योंकि सॉरी 60% के आसपास टारगेट है, क्योंकि टारगेट बहुत पहले से लिया गया है और इस टारगेट को मैं जरूर कंटिन्यू करूँगा। आपके क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका मैं टाटा मोटर्स लिमिटेड। तो टाटा मोटर्स के ऊपर बहुत बड़ा कुछ अपडेट्स आने वाला है, क्योंकि टाटा मोटर्स बिग इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है और वो भी जैगुआर और लैंड रोवर के ऊपर। और टाटा मोटर्स एक बहुत बड़ा अपडेट भी देने वाला है, क्योंकि इसका फेस वैल्यू जो है 2 रुपया है, वो फेस वैल्यू को 1 रुपया करने वाला है, मतलब हर एक के बदले कंपनी 2 शेयर आपको SPLIT के हिसाब से देने वाला है। तो ये न्यूज़ जब से जल्द से जल्द आएगा तो उसके लिए आप इंतजार करना और सारे कंपनी के ऊपर स्टडी करना, उसके बाद काम करना, क्योंकि मेरे तरफ से सारे कंपनीज का इन्फॉर्मेशन एज एजुकेशन पर्पस में होता है, कोई भी बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन होता नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।